प्रणिया स्री सुद्धार मबरकाश जी भारिल जो अपने डॉक्टर कुम्चन भारिले उनके बड़े भाई स्री रतंचन जी भारिल के सुपुत्र जी है और दस दिन उनका मुख से ओजुश्वी प्रतिमा है और उनके मुख कमल सारा जिन्वानी का रशा स्वाधन हम 200 दिन 20 स्वाध्याई के माध्यम चे करेंगे वैसे इंग्लिस में कहें देज वेरी गूड ओरेटर और आप दसों दिन आप स्वाधन उसको महसूस करेंगे कि बहुत ही अच्छी स्वाध से लिवें मूल तत्यों को समय सारजी के गाथा गाथा का तत्य संजाएंगे तो आप आप कि अच्छी सार्ण दूस को कि दस लक्षण मापरों की आराधना सुर्व हो गई है और सब लोग वोख सकते में हैं कि होगा क्या कि सपी सपने दिखाई दे रहे हैं कुछ होगा नहीं जैसा चल रहा है वैसे ही चल रहा है आदे सोच में कि खड़े हो के बोलेंगे, आदे सोच रहें बैट के बोलेंगे, आदे सोच रहें एक बार और सुनाइँगे ऐ कहानी, पता नहीं क्या सो ते बार वैट के शुरू करता हूँ, अमजी ने का ऐसे ही करो और फिर नकी करेंगे कैसे बोलना है आप पहले तो यह समझ लो कि मैं दस दिन तक बिलकुल ऐसे ही गैट के बोल सकता हूँ मुझे इसमें आराम मिलता है मैं ठकता नहीं हूँ आसानी होती है लिगी परपच क्या है मेरा आराम या जिस परपच के लिए हमें दस्लेक्शन दर्म सुरूर किये हैं वो पूरा करना पहले वो नकी कर ले और मैं तो 17 साल की हुमर से बचल कर रहा हूँ कमजी और मैं बावन का हो गया तो इस 4-5 साल से मैंने अपना तरीखा बदला और क्यों बतला वो आप समझ लो समझ में आए ना आपको क्योंकि सबकी सखले दिख नहीं है ऐसे बिल्कुर ऐसे गटे सब लोग पता नहीं क्या होगा ये दस्वच्चन कैसे होंगे ये बहुत अच्चे होंगे लाला इको मजू करता है इसलिए बिल्कुल बिल्कुल आप मेरी तरह हो मैं तो कल सामसे झूढ़ jazz कौन मेरी तरह हो कौन मेरे से विरूद में है और मैं पकण में पाना हो कौन किस तरह है मेरी तरक है तो क्या हुआ कि मैं पिछले 12-13 साल से corporate training कर रहा हूँ corporate में जाता हूँ, ट्रेनिंग करता हूँ, leadership ट्रेनिंग करता हूँ, spiritual ट्रेनिंग करता हूँ corporate में और एक आख रुपरी घंटा में उनसे चार्ज करता हूँ आप चे नहीं गिये आपसे लेने का कोई विचार में नहीं, यह लूमा भी नहीं और वहाँ लोग ऐसे सुनते हैं, diary pen देखे, तो यह पैसे देके आते हैं ना और प्रश्मेदर साफरी में सुनना है और सब को सलाय देनी है, वहाँ कोई सलाय देता बंकर्ट यह सब को सलाय देनी है क्या करना है, क्या नहीं करना है बेख कुतना, और मेरी भी जुम्मेदारी होती है कि मैंने उसे ता पैसा चार्ज किया तो भी कुछ लेके जाए नहीं को फिर वेल्यू फॉर मनी नहीं ना सब तो फिर मैंने सुचा कि हमारे पाद इतना अलोगी तक्तोग्या ने गुर्देश्री का दिया हुआ इतना अलोग एक और पूरी दुनिया तक्तोग्यां की पीछे भाग रही है, सांती भूंकी ख़र रही है और उन्हें दुनिया में नहीं मिलने वाली नहीं इसके अलावा वो यहीं मिलने वाली है, मेरी पक्की मानता है तो इस बार को अगर हम भूझ धंसे प्रस्तोग करें जिस धंसे हम बुसी चीज़ प्रस्तोग कर रहे हैं तो क्यों ना लोगों काम यहां हो जाए तो फिर वही सें तक ओहुझ खड़े हो के बोल रहा हूं अच्छा बैठके बोल ले मैं आप कुरसी की ऊपर बैठके बोल ले मैं ऑँ खड़े होके बोल ले मैं त्याफ राग यह जो केमली यहीं में बैठके भी हुए जते सब्सक्राशे क्ला सब्सक्राइब को जिर्व कियो सब्सक्राशे कोई लाकल्कित को सब्सक्राशाइन हिसका है तो बैटके बोलूं कि कुर्सी पर बैटके बोलूं कि खड़ें और ले सकते हैं तोड़ा सा साउन ना घूंद रहा है तो ठीक है मैं प्रोते नहीं करूँगा इनक लिगा कि लहां हा इनक लेसकते हैं ये तोड़ा सा सुंद गूद रहा है इसे नहीं जा रही है ठीक है तो तो वो और बोलते थे और आर बते घंडा लेनम पागी है अद陆 तो वो खड़ो के बोलते थे टेवल को फोकते थे तो फिर मैंने सुझाए कि मैं पच्छन नहीं करूँगा ने किलासी दूँगा लेकि कमल जी नहीं किया कि जितने पोस्टर गराफ सब पर्चन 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 लिख दिया अगर किलास लिख देते ना तो चकर ही नहीं पड़ता अच्छा बैकिया माँ लिखा है तो वो खड़ो हो सकती है हो सकती है ना मैं वो ही पूछ रहा हूँ अच्छा और चुनो क्यों खड़ो के करना है वो भी सुन लो इसमें मुझे आपने रिखा लिया अब मैं बंद गया और आप खुल ले हो आपको सोना है तो आप सो सकते हो आपको उठके जाना है तो आप जा सकते हो आपको मोबाल दिखना है तो आप देख सकते हो क्योंकि मैं उठके नहीं आ सकता आपके पास मैं ख़ड़ा हूँ ना तो मजाल एक आदी सो जाए क्योंकि मैं आपको जाओंगा उथर और पूछूँगा आप से संजे भाई नीन आ रही है तो आप अलट रहोगे मैं अलट रहोगे क्योंकि पता नहीं कभी भी आ जाएंगे दूसरा हम ज्यादा impactful होंगे और जो मैं चीच बताना चाहता हूँ वो मैं बता पाऊंगा ऐसा नहीं किसमें नहीं बता सकता लेंगी तरीका होता है ना मैं आज सोवे राब कोई बोड लगेगा वाई बोड और हम interactive जाएगा होंगे मैं आप से कुछ पूछओंगो आप उससे कुछ पूछोंगे हम बातकीत करेंगे तो interaction बढ़ेगा नहीं को मैं याब बैट के ऐसा नहीं कि बैट के होना नहीं चाहिए होना ही चाहिए लिए समय बदल रहा है आप चिप्थी से WhatsApp पर पहुंच गए आप लेंड लाइन फोन से लेके मूबाइल फोन पर आ गए यह जवाने चले गए जवाब एक चिप्थी लिखते थे अंतरदेशी पर और वो चिप्थी पहुंच थी साथ दिन बाद फिर वो साथ दिन बाद पर पढ़के जवाब देता हुता आप तो यह वाच्टब पर डाला फेरियो देखते हो नीला निसान हाए के नीला टिक है के नहीं बिलुटिक उसे कप पढ़ा और तुम्हें पढ़िया एक घंदे पाद जबाब अग्यारा है मैंने तो अपना फिलुटिक बंद कर दिया शक्कर में यह जबान आ गया ना तो बदलना पड़ेगा तुदके नहीं थौट बदल नहीं पड़ेगी और नहीं बदलोगे ना तो हमारे और आपके बच्चे इस सांती को ढूंडने के लिए पांच-पांच-द्रदस-अजार रुपे पड़े के देंगे और कहीं और ढूंडने चाहेंगे जबे भटक जाएंगे हमें उन्हें लाया है के नहीं उनके लिए कुछ सम्झा रहा है के नहीं या मैं बहुत अच्छा किया मैं तो पिछली वाइदा किया मैंना उनको बोला कि आप पूर्सी लगाओ लोगों को पता चले मैं ये स्पिच्छो सेसंग करता हूं प्रेसे लेके उनके बाद टिकर होते हैं 25,000 रुपे के लोग देते हैं और लोग आपे सुनते हैं अच्छा क्यों कौन सी मेरे क्रोग्राम है जिस नाम है नोदा न्यू यू यू के अंग्रेजी में हिंदी में ब लुट करेंगे लंच करेंगे हमारे साथ से टी ब्रेक करेंगे डिनर करेंगे और समझा खाइन पिर प्रेयाए उनको सम्झाओंग games अनकी a कैसे होते हैं नोसल बीद्रित्री मैं चुरु कड़ेकर करो ना न तो तुट थी होती है हब में सीखां उगर देशी से उन्हें जो परवजन किया इस समय सा ग्रिंद लाल बस्ते में बंद होता हुआ मंद्री के अलवारी में एका होता था उसकी पूजा होती थी और आपको उठाना है तो पिले ना हो पीले कपड़े पेनो धुले हुए बस्त पेनो फिर उठाओ द ना होती है और उसकी दो अब देख ना होता है। हम क्यों कर रहा हैं यह डिसाइड करने की ज़रूवत है मुझे मेरा परफ़ज पूरे दस दिन का एक है वो आप समझ लें पहली बात तो यह के मुझे दस दिन में एंट्री पॉइंट डिसाइड करना है तक्तों कि अंक्रत्री कि एंट्री पॉइंट का हमारे पास है गुढशिप्षी के प्रोचन है हमारे पास में पर चल रही है हमारे पर आप चेड़ी है नहीं सब कुछ हमारे पास है वो मुझे कैसे लेकिन लोग उश्मूर्द हरा से बचिख को तोग्यान की कि लगते ही नहीं मेरा काम यह है कि सिर्फ ज़्दिन में बता दूं कि यह उप्यों की और कुछ नहीं है और तुम्हें अगर अपना करना है तो इस मूल भागा से जोटना पड़ेगा यह समझ दो और कोई दूसा उपाय नहीं हो सकता एंटीबों तो करनी पड़ेगी और तखली प्रेक है कि रोजे जितने पांच लाँ मूख्चु जितने भी मूख्चु वह कर गए और मैं दुख के साथे बात कर रहा हूं कि हम सम मिलके एक बड़ा नहीं पा रहे हैं रोज बेपके पत्ते गिर रहे हैं जर रहे हैं और लोग पड़ी आए वे उपर से देख रहे होंगे तो ही सोचेंगे कि हमने चुर्ण रफसे खाया यहीं सीखा है बड़ा तो पाये लिए हमने चुली कम होते चले जा रहे होंगी अब उमार होगी हो जाएगी ना लोग तो बढ़ाना है कि नहीं आपने भच्चों को रूची जार लुष्चारा थनौ तो प差 रहे होंगहें मेरायख अप्रवद आको राष्टेदारों नातेदारों तक कौहँचना यहन्ने धर्म ढोंग लगता है तो भागते हैं वुदे अन तक कौह जा है और मुझे आप तक कोंचना है कि जो आज तक पढ़ा मास करना वो अंदर उत् involves आया नहीं उत्रा में दस दिन में आपसे समय सार की गाथाओं की बात करूँगा मैं आप से पांच भी गाता की बात करूँगा, चौछ की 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 करूँगा, सब गाता हैं करूँगा, इमर्समाद ना मुझे वह याद नहीं है वा आती नहीं है पर मैं ये गाथा यहां से शुरू करके समझाओंगा तो हमारे लोग ऊण्या शुरू कर देंगे तब तो ग्यान वही है मेरे पास करीए तो शंकाए सब मिठा दो और दर्श दिन खवर्दा किसी ने मेरी गुराई करी तो आपको कोई मेरा समान लोच नात्मा कद्धन करने की जलुवत नहीं है क्या वे दिन करना समान ममान करोगे ना सोचेंगे और लगे आपको कि फीटा खो गया तो क्या वे दिन समान कर देना और नहीं लगयतों मरत करना सम्माल में जो बोलना हूँ बोलनेडरा मत बोलना लगाए फ़र थस दिल कोई निहीं बूल एगा क्योंकि केवड रुजे आप बोलनों गउजे तो मुझे ऐसर पड़ेगा नि मैं पपलिक का आडमी हूँ मैं तक जठकार देता हूँ अपने अंदर से, आपको कुछ नहीं कोंगा? आपको नुक्साम हो जाएगा. क्यों क्योंकि आप इस जश्ठी से दिखोगे, क्या अच्छा हुआ, क्या बुरा हुआ, इनने कैसा बोला, यह तो बोला, यह नहीं बोला, यह और बूल सकते थी. आपकी सा, पत्रका थोड़ी हो जो इक क्डराई के बारे वो समधिंब करता है और आणन भी ले पाता फिक्टर का आपको अगर आनन लेना है तो दन दिन के लिए अपमें ब्रेंन को चेंज कर दो, माइसेट को चेंज कर दो और यह सोचो कि यह जो बोल रहे हैं बहुत मुझे समझ नहीं है और राद ते मालूम में थी तो मुझे समझ में आ रही, मालूम में थी तो बेरी पक्की हो गई और अलट हो के सुनना पड़ेगा अब कल से आपको रैली पहलानी है तो आपको भी थोड़ी मेनद तो करनी पड़ेगी आज सामझ आ जाएगी कुछ तो रिखना पड़ेगा तयार तो होना पड़ेगा और जो संकाए हो वो मुझे पड़्ची पकड़ा देना तो अबले पड़्चों नहीं उसको सॉल्व करने की कोशिस करूँगा यह हमारा तरीका होगा पर यह पूरी मेनद मैंनी करूँगा थोड़ी सी आपको भी करनी पड़ेगी और एक काम करना पड़ेगा कि एक आदमी को आज साम से सिर्फ एक आदमी को और लेके आना है बस और कुछ नहीं करना है अब मैं ख़रा हो जाओ और हम रोज जिन्वानी आप राजमान करेंगे उसकी बज़ाई यह होगी कि हम जिन्वानी की विने के साथ बात करेंगे अगर जिन्वानी विने के साथ होगी तो मेरा सेमिनार हो जाएगा और जिन्वानी ब्राजमान होगी तो हम इस विनय के साथ होगे कि हम जिन्वानी माता की चर्चा करनी है और जिन्वानी इसे बाहर एक सब की बात भी दिन करनी इसे जिन्वानी ब्राजमान होगी प्रती दिन और हम जिन्वानी चर्थी प्रती दिन करेंगे और जिन्वानी की निचा चाहेंगे. शमझ चाहिए है कि ये दृधिन. आप लोगों जहां बेटना, उआ बेटना, यहां बेटना, नीचे बेटना, जैसे अच्छा लगे बैसे बेटना, कोई दिक्काद नहीं है. उपरी बेटना गों नीचे तो लोग भर जाएंगे. जो कुस तो करें आँए तो मुद्दा ये है कि हमें अच्छी चीजी मिली तो एक आजी पोड़ी पता सकते हैं सिर्फ एक वो आपता दोस्त है, मित्र है, रिस्तेदार है, आपता नातेदार है, कोई नी मेले तो पडोशी और कोई नी मिले तो शड़क में चलता हुआ एक आदमी, सिर्फ एक, के नाया मेरे पास बहुत बड़ी अचीज मुझे मिल वही है, और मैं चाहता हूँ कि तूसे एक बार सुल ले, मेरे खाल से आपके दिमाद में चलगे होगा, आपको किस एक को ले के आना है, साकेत, साकेत, कोई नी मिले ना तो अपने एंप्लोई को ले आना, वो तो मना कर नी सकता, उसको तनका चाहिए के नहीं, अरे वो एंप्लोई ये लेकि भगवान आत्मा है के नहीं, भगवान आत्मा तो है, वो सा कल्यान तो हो सकता है, तुम्हारे बच्चे हो चकता है, नहीं सुनें, एंप्लोई सुन लेगा, मेरी, मेरी, मेरा काम तुम्हारे बच्चों तक कोंचना है, लेकि नगा बच्चे तुम्हां नहीं सुन रहे हैं तो मुझे खाना खाने भुलाओ तो फिर मैं आपकी बच्चों को सम्झाओंगा और बच्चे अगर नहीं सुनें तो एंप्लोई सुनेगा उसको लेआओ एंप्लोई नहीं तो शट में चलता वह एक नएअदमी दोस्ति करो बूस नेगा यह अपने नहीं सुनते हैं पराइन सुन लेते हैं और आपका काम है- एक आदमी को लेखे नहीं बड़ सिर्फ कर दो को सकता है और जिनकी पती नहीं आए उनके लिए पती हो सकता है बेर पती माने के लिए हो सकता है उनसे कहना एक दिन चलो और तुम अपना सारा त्रिया चरिकतर उसके लगा ले रहा है और में मानने को तयार रही हूं कि कोई महला आपने पती शिकर है, खासतोर से बंबई की, और पती की हिम्मत हो जाए मना करने की, पर तुम आप ना उस तरीके से नहीं कहती है, जिस तरीके से वो मान जाए, सौका मनवार तो सोवे से लेकर साम तक, और मंदर में आने के लिए समझा सकते हैं और मैं बहुत अच्छा मैं खुशी में इस लिए हुई है मुझे पता चला कि मुझे दादर जाना है और पता क्या चला आज तक ये 25-40 साल के जितने मेरे संबंध कमन जी के साथ थे उनमें सारे संबंधों को उपयोग में लेते होगे मेरा अपरहन कर लिया है इस पर उसे पर रहे हैं आपरही हुआ है और आपरहन किड्नेप्र ही हुई है वरना दो दे पहले कैसे नक्यों था संजय भाई बढ़े इनने पूरी कहानी समझा दी और इतने प्यार से समझाया और ये तो हां कर दो साथ मैं तो मुझे आला हंटा दो दो नहीं साथ मैं टि और लिए बात हम करमबद परया वाले दिन करेंगे, एक हम बिशे लेंगे, दास तक वह सकता 6-7 विशे हों कुछ विशे दो दिन चलेंगे, कुछ तीन दिन चलेंगे कुछ एक दिन चलेंगे और दूसरा हम दल ध्रमगी चर्चा करेंगे आप होगे दल्धरमी चर्चा बहुत बार सुनगी अब क्यों करेंगे बात तो सच्ची है आप अगर 40 साल होगे आपको पिछल में आता है तो 40 बार सुन जोगी कहलाची पुराणी मांज एक बार पुछी चमा मार्दाव आर्जव सौच च्रोद माय हलोब इन्हें एकात परसेंट फरक पड़ा क्या तुर क्या सुनी और अम्याही हो गए कि बहुत सुनी आप जरुवत नहीं है मैं पूरे 10 दिन सिर् एक पुछीश करूंगा इस जिवाटी को का प्टी कल आस्पेक्ट हमें पता चले मतलब संध्या वाल में जो कहनता है प्रेक्टी कल अस्पेक्ट मतलब इस जिवानी मंदिर में सुनने की नहीं घिवानी उनलमारी में रहनें की नहीं है यह जीवन्न का बात हो रहागा है एक घंपे आप सुने हो तो यह टैफलाई करना है तर आप सम्झले नहीं कि आपने बिवारी का सब्सक्राइज की यह यह घंपे उसे सुनें आते हैं और समझने के रहते हैं वागी WOWapaider कृस्त हमने पर ख्षमा समझी है तो सत बताओ कि जब growth आया तो कितने second के लिए विचार आया कि यार ये growth नहीं है और मुझे इस growth पे push- Control को करना है किसा क्खा़ए थप भड़ा दना करना है आया कि नहीं आया कि नहीं आया लिएक कुछ सुनाई नहीं समझा नहीं याद कन लिया रट गया मैं पूरे दस दिन में कोशिऽ करूँगा कि हर टॉपिक का हर सब्द का practical aspect हो सके और मैं practical application जिसे मैं जीवे में उतार सकूँ उसकी बात करूँगा और मैं कोशिस करूँगा इस परफसर नहीं है परफसर पर दस दिन एसे जाएं जैसे 40 सार के जो 10 दिन गए उनसे कुछ अलग रखते हों और बागी 355 दिन हम इस दिन का उपयोग कर सकें अपने थौट पॉसिस, अपने विचार, अपने भाव, अपनी वर्किंग इस्टैल, अपनी जिदिकी में और लगे के कुछ हुआ ये मेरी कोसिस हो गी, और मेरी सोच का तरीका, और पिजिनते सब्स्री का तरीका है उससे इसलिए है, जो पैक्तिकल हो जाए ये ना हो जाएंगे, जो जा वाणिके ग्यान से सुझे लोग का लोग, ये गली, और ये इहान रिपबते हैं, अजाए ह इस संखे हूँ है इसलिए ही जो खड़े होने की बात है क्यों है मैं तो अभी नीचे भी आऊँगा आपके पास मिलूँगा आपसे बात करूँगा कि राजेश भई थोड़ा माइंसे चेंज करना पड़ेगा बिल्को आप तेयार अब तो जेखो तेयार होने ही पड़ेगा क्योंकि आप मैं बापस जानी सकता दस दिन तो मैं भुगतना ही बढ़ेगा जैसा है और आप आपस भेज नहीं सकते अब तो तेयार हूँ यह सबसे समझधारी की बात है मैं तेयार हूँ सरेंडर कर दिया ही ने क्योंगी दूसी कोई चोईस नहीं है तो मुद्धा मेरा ये है कि हम प्रेक्रिकल आस्पेक्ट में इन दस दिन में सास लोगों के संबन सुथर जाएं इस दस दिन में ऐसे नहीं सुथर जाएं कि मैं रिलिस्नेश्टिफ चिखाऊंगा मैं उनको इस लिए सिखाऊंगा और सास ऐसी मिलनी थी, इसलिए ही मिली है, मैं ते करूं क्या, मैं करता का मधिका कि मार्धम से समझाओंगा ये बात, मैं एक अगर दूसरे दर्पा कुछ नहीं कर सकता, पस तूसोतन तर्द राकि ज़स्ती से समझाओंगा ये बात में, कि मैं क्यूं कर रहा हूँ, क्या विम वाली है जो गुर्देश्टी से स्वीखी है, समझीय जानी है, कर दिम्लावेल को देखे मैं भख्ष हो गया, मैं इसे कोई 40 साल वाद मिला होंगा, और इन सब बहना ने सौंगट की बहनों ने मुझे गोदी में खिलाया है, जो कि बच्पन सोह जाते जा रहे हैं, हमाई घर् सब्सक्राइब करते हैं, जो पड़िवास से चीज मिली, और हमने बच्चों में भुदेने की कोशिस की, सिर्फ इस्विए ही, कि यही सची जिन्वानी है, यही सची चीज है, बाग हर प्यें पुन पाप से आने वाली है, आप मेरी प्रसंसा करोगे, तो कुछ होने वाला होँ देए, मेरी हशसल कंस्कान प से केटाई होगा तो करोगे, और बुरा ही करोगे तो मेरी अपर स्कीर प्रसंसा करोगे, वरना कुछ कर सकते हूं ना मσ演 उसमन हो और मानता हूं, तो हम 10 दिन ड़िकति सन्विख भाई और मुझे चैन्ता नहीं हę, मैं बीबार कड़ूँ आगर परिवर्ता न है तो आप हम को घर ख़र करें गया, समगो दोन BOB हो और आप अब और अगर लोग कम रहे तो आपने जुम्म्यदारी मी नी लिए। एक बात और फिर हमकिसे की बात करेंगे। गुर्देशनी सूक्षम की बात करते थे। उनका तातपर ये नहीं होता था कि ये बात बहुत जटिल है। उनका ताथ पर ही होता था कि यही बात important है अब आज सूप्चम थे सूप्चम छे का मतलब क्या उप्यों लगा के सुख्चम important है हमने क्या संदा सूप्चम को कठिक और कठिक का मतलब यह कि जो समझ में नहीं है वो सूप्चम जो समझ में जा वो स्थूल भगवान आत्मा ज्यानदन सुभावी है यह सूप्चम के सूप्चम के सूप्चम इस सूप्चम का मतलब important है आवस्चक है जरूरी है सूप्चम के सूप्चम के सूप्चम का मतलब यह सूप्चम के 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 तो इस विकल पर मत रहना और यह सोचना कि मुझे कैसे इस दर्ज़े में परिवतल करना है आज का विससर में शुरूबात की है कि धरम क्यों करें वो इसलिए कि शुरूबात कहीं से होनी चाहिए और शुरूबात इसी जगे से कि तुने शुरूब किया था कि तुने खसम करना है इसा भी बताओ दस विश पक्का दलतीज़ों नहीं करना चाहिए लेक शुरूबात था इसलिए बोलो 10-15 ना ठीक है बस आप बता देना जब तक को 17 ना ठीक है कि धर्म क्यों करें है क्योंकि धर्म का मतलब है समझते हैं हम एस्तिक सिंप्स है धर्म का मतलब समझते हैं लिमिटेशन धर्म का मतलब समझते हैं कठोल का धर्म का मतलब समझते हैं बंधरन क्योंकि मैं धर्म का सचा सरूब नहीं समझा हम जाते हैं धर्म की परिभासा नही पहसा पढ़ेगा ऐसा करना पढ़ेगा ऐसा मुष्किन हो जाएगी इस्य नियुक्ति ग्रीओ अभी नहीं अभी अभी उमार नहीं आईगी तब करेंगे अजब इसकी उमार के लिए करने की तब तो ऊपर वाले का कौल आ जाता है और ये चलने की नहीं नहीं करता है अब इससे कर ले ये उमार आने पर तब कर सकता है जब ये जवानी में करे तो बुड़ापे में धरम होगा अब ये जवानी में करेगा तो बुड़ापे में कुछ वामेवाला नहीं है पिर करायता रहेगा और तुछ वच्छे का नहीं, और यह भाद क्यों कहता है, मुझे बुढ़ापे में करता है। क्योंकि उस तकी सुलूप को समझा नहीं है, धरम का मतलब क्या होता है। कि आधि क्योंकon देखानेगे ठीच कि आधिकर डूरा कि अलग जा Caribbean कि सभी थे आधिक कमाने में था। कमाले में दोर उसके बार धरम करांगे सब्राइब में किन हैं की हुग तुम्हारी कमाई मैं मश्या avere इसे हुई इसे लिए हम तुम comprar देतेंगे धरम करो। यह तो होना हैं, लेकिन आगुलता को तो निकलना पड़ेगा ना वहाँ से। जिवन में सांथी प्रहयर। इसमें करतें धरम करो। हमने समझे अधिए दिमिकेस्टम्स, हमने समझे अधिया रेस्टिस्टम्स, और हमने पिजेंट भी ऐसे किया। तो चिटके चले गए अलग होते हैं मैं भी कुछ ने पहले एक मौंड़न फैमिली से मिला मुसल्मान से मैं उस ऐसी बात करते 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 मैंने पूच्छा तुम्हारे रोजा सब लोग रखते हैं रोजा कि इतना कठिर हैं वो काम अब बतल थोग नहीं को रख सकते हैं तो मैंने कोई नहीं रखे तो बोले वो सच्छा मुसल्मान नहीं नहीं माने तो हम उसे निकाल देते हैं मैंने का आप घजब हो गया तुम्हें तो इस संकटी नहीं है कि किसी व्यक्ति को तुमारे धर्म की रुची है के महीं है तुम्हें संकटी नहीं है कि लोगों को धर्म के प्रती आकरसित करना है क्योंकि बे सब हैं और हमारा संकट कितना बड़ा है हमारा बच्चा नहीं आ क्योंकि उन्हें जोड़ दिया उसे किसी अच्छाई और बुराई से उन्हें जोड़ दिया उसे जन्नत से और जहनुन से तो अभी दर के वारे काम करने लगता है बिना समझे होगे लेकर हमारी बात क्या है कि मैंगर किसी से करता ह। तुझे धरम में से भूशी होनी चाहzahlएए तो वह प्रक्लिफ में इसलिए आता है क्योंकि उसको अरुमुटिशन और एस्टिकूंस प्रिभासा पता नहीं है उसे धर्म की परभासा मालूम नहीं है वो चानता नहीं है कि यह धर्म क्या है तो हम आज धर्म की परभासा समझेंगे definition और धर्म की definition आप समझेंगे उसे पहले यह नती करो कि क्यों करें धर्म कीज़क नहीं करना सबस्केर माईट करने करनी पढ़ती है इस दुनिया का सिथानगे आपा अंद्धान गाई सब Shaun being अधर्म किसी हों कि थे हानije फंव और है तोघंव कहानी फिटा में खानी है तो क्यों खाए उसको बोलना पड़ेगा, उसकी नीट क्रेट करनी पड़ेगी, तो नीट क्रेट क्रेट करनी पड़ेगी, तो नीट क्रेट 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 करना है, तो नीट क्रेट क्रेट कैसे करना है, उसके पहले नक्य करना पड़ेगा, क्या हम बास्तर में दुखी है या नहीं है, हम बा कि पॉला हम तो दुख्य हैं हिनि में रहे हैं वो च्छाएं से मुझे को संद्रख्य को एप यहां वह थे बात करी तो भरत दुख्य करता है आप इसैंगा बोलता मैं दुखी नहीं हूँ मैंने का बहुत अच्छा है यह आप हाथ ऐसे क्यों रखे हो आपने ऐसे क्यों कर लिया बोलो ना ऐसे क्यों रिलेक्स रिलेक्स का मनदब क्या दुख से चुट गराप बाणगा ऐसे मैं लुख से बूछा तुदुखी था ना तब तुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदध था अब तुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद बैठे लो कोई बात नहीं बैठे लो कोई बात नहीं क्यों बैठे लो जब चाब आए हो मैं आपको दिख रहा हूं पहले मिन्ट साथ आप ऐसे नहीं बैठे थे ना फिर ऐसे बैठे थे फिर ऐसे हो गए फिर ऐसे हो गए फिर ऐसे हो गए क्यों नहीं सारी कोशिस कर ली, सुख नहीं मिल रहा है, सुखी होने की कोशिस कर ली को सुख मिल दी, एक धंते में छे आसन बदली, सिर्फ इस लिए कि मुझे सुख मिल जाए, और कंबत सुख मिलता नहीं है, वो मैं बसलता रहता हूं, तो नक्ती तो करो, कि हम धुखी हैं, पेहले ये पढ़ेगा में दुखी हूं इसको फोड़ा जार धॉलब मिल जाती है धन मिल जाता है पैसा मिल जाता है थोड़ी लोगिक शुख सुद्धाएं मिल जाती है तो इसे मचता है कि मुझे कोई तक्रीफ नहीं है और फोड़ी सी ग्रोफ हो जाए विद्निस में चाल लोग य CUBE में बीट माथ देता हो हूं है पौ। इसके नहीं देता हूं कि में बुल गया। इसके देता हूं कि आपका धिमाग सोचे, चले, जागरत रहे, आपको लगे, तरहाँ यां मैं करता काम सोबसे लिए कि आंटर में दुखी हुँ कि नहीं है, और यह जो पॉज ना मैं बैठे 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 लिए लिए सकता है, तो पॉस्ट दूंगा पर एक्सम करना पड़ेगा, आखों से देखना पड़ेगा, पॉस्ट दूंगा पर प्टोल पड़ेगा आपको, ति बैठ लएटी काम होगा नि पर अभी प्या फरक देखो, मैंने पंदा में बेटके बोला, वोस्ट मैं खड़े होके बोल रहा हूं, फरक निकला रहा है या को कुछ? आपकी अलट निसमें, मेरे में नहीं? मुझे तरस दिन काच नहीं, मैं कैसे तैसे करके काच दूंग रहा? ऐसे नहीं बोलू? चलो, आ पहले विसाइब करो, आज की दिन, तो दूर्ट नाम जी ने कह लिए इससे मत मानना बाभू जी, कि मुख्सों की तकली को और है, कि हम कुछे तुम दुक्षी होगे हैं, हाँ है ना दूर्ट नाम जी कह गए, हाँ खुद नहीं कर रहा, उसे तो दूर्ट नाम जी बिज़ सबास है, उसे दूर्ट नाम जी मिविज़ा दा संधा है, तो दूर्ट नाम की कह रहे हैं, का होग जी तो नकी है किने की, बिसाइब कर पहले और अनले थखतकी हो गया पर धुकी हैं तो भ्र हम उपाइगिं कि बात करेंगे तेरे पाद ही तुम बता जेना तेरे पाद ने तुम बता आईए हम बताएगे एम बताएगे तो ज्रेमनी बताएगे क्युंसरा तो एस सामत्र की जितनी क्लिया हो रही है यह क्यों हो रही है क्या नाम पूछी हो ना तो कुछ याद हो जाएंगे कुछ भूल जाओं तो ठीक रहेगा गौर्ण तुम सुगा उठे और दे वो कुछ पाक किसी को बुरी लग जा तो तिंता मत करना मैं अंते मुझे माफी मांग रहे हुआ है अंते में मांग लेंगे एक साथ घंजट का कम तुम सुगे उठे तुम सबसे पहले क्या किया प्रेट साफ करने गए अगर 15 मिट रुख जाओ और नहीं जाओ के लाजी तो क्या होता है रुख सकते हूं ठाब और जिए ही आप गए और रिलेस होगे ओठ हुए है कितना सुख मिला शुक गई गया पेट खाली करने से तो नाता क्यों कि आज क्योंकि पेट खाली हो गया तो तकी बहुत हो रही थी तो भूंग लगड़ी थी तो एक चीज़ दखी कर कि तू पेट खाली करने से दुखी है सुखी हुआ या खाने से हुआ लेटे लेटे आठ घंटे हो गया उठते क्यों है अब बैठा रहे ना फिर दिन भर कि ने या बैटे बड़े थी तू लेट गया तो नकी करना तू लेटने से सुखी हो रहा है कि प्रेटने से हो रहा है खाने से हो रहा है निकालने से हो रहा है अब बहुत एक प्यास तरग रही है,पोई आदर ग्लास पानी देदे तो चुकी हो जाएगे है न ओर प्यास प्यास पानी मिलता तरशागा तरश्रू की में पहुंच रहे तो पानी से सुखी हो रहा है तो एक आद मटका पी रहे है न बूम नहीं पी सकते तो नकी तो कर किसी से सुखी मिले नहीं सुवह से साम तक जितनी हमारी किरिया है हुई इस सारी किरिया है सिर्फ एक काम के लिए है जड़ा आप्जब्ट करो नरिश सिर्फ सुखी होने के लिए सुवह से साम तक की सारी किरिया है आप भ्यापार कर रहे हो, काम कर रहे हो, नौकी पे जा रहे हो, विट्निस कर रहे हो, क्यों? ब्रस कर रहे हो, लेटी जा रहे हो, खाना कर रहे हो, बाल बना रहे हो, खुजा रहे हो, कपड़े पेहन रहे हो, क्यों? क्या संती भई? सुमें से लाइंटी के साम तक की सारी तिनिया है अगर कोई पूछे कि मैं सुमें लेके साम तक क्या काम करता हूँ तो एक ही उत्तर है कि मैं सुखी होने की कोसिस करता हूँ कोसिस क्यूँ? कि अगर सुखी हो जाता तो अभी इस टेपी बात करता और हो पानी रहा हूं और कोशिस करता जा रहा हूं टेस्ट ट्राईप चल रहा है पर कॉंप्लिट हो नहीं रहा कहणा भी आपका त्रीपाल अगर हो जाता तो अगले दिस सुखर वो तो नहीं करते न जो अज आज सुखे किया था तो नहीं हुआ न तो क्या कर रहा हूं भरत भई सोजे साम तक सुक्री होने की प्राही कर रहा हूं कोसिस कर रहा हूं और होनी पा रहा हूं अच्छा ये कोसिस कब से चल रही है अनादिकाल से हो भी पुरी पर कितने महान है हम लोग ये की चीज़ की कोसिस अनाधी काल से करते आ रहे हैं और वोई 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 करते जा रहे हैं और रिजर्ट नहीं रहे हैं फिर भी हम कंपक्त वोई करते रहे हैं कोई कोशेश भी नहीं करते हैं कि अगर एक चीज से रिजर्ट नहीं करते हैं ब्यापार में करते हैं करें काम करतें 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 बिट्रट नहीं आ रही है तो तबन को दो एक प्रॉड़कर काम राष्म मेर लॉड़क्ट को रिभी इन के और रहित로 जिन्दकी में क्या किया है जीवन में क्या किया है लुग्ष्मानिस भव ने क्या किया अनाथी कान से ले guidance प्रियान तर लगाता है प्रति दिर प्रिती पल हर खाइप सब सुपी होने के लिए कर रहे है और सुपीन ही हो पा रहे इस वर दुरभाद क्या होगा क्या दुर्भा प्लोग ऐसे दादा और फिर उसोचने को तयार नहीं है फिर शत्र सुपा मिलेगा उसकी करत्मा करने को तयार नहीं है और मिल जाए तो स्विकार करने को तयार नहीं है और स्विकार हो जाए तो उसे एप्लाई करने को तयार नहीं है तो क्या होगा? अनन्न घ्लते क्ट अहसी चलता रहेंगा डर लगरा कुछ कि- अनजी कासे करते हा रहें और राठ तक हुआ नहीं पर राठ अन्न कासे करते रहें तो भी होने और जानेगे और इस अंसार ने अनム मत कासी तुप लाएगा कि उसेंज़े भाट Cities के बल रहत है। कि यूसँ ले भाई बलो। ऐसा भु रहा है ना ? तो ऐसा तो हो नी सकता कि स Deafinstat की क्यों लिज़ Спट तो सुपी हो गए है ना, है तो सही, तो हम उस ज़ले पहुंच नहीं पह रहे ह। हम उस देमा की चर्चा करेंगी क्यों कि जो आत कर सुपी हो गए हैं वो किस मार पर चलकर किस रास्तें के किन सिथा और पर अपलाई करकर अपने जीवन में उतार के वो सुपी हुए हैं, हम से उसकी चर्चा करने वाले हैं वो समझ आ जाए और एक स्पार्क हो जाए स्पार्क सद्वा प्रयोग कर रहा हूँ मैं स्पार्क कैसे होगा कि एक चीज को बार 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 देखते देखते कभी ऐसा होता हरी यह ऐसी बात थी चिंगारी किंगारी प्रदा होई और तुर्प यह सब निकलते हैं कि ओहो मुझे तो इन बातों की ख़वरी नहीं थी जब सुनो जब यह स्पार्क हो चिंगारी और यह निकले कि ओहो मुझे तो इन बातों की ख़वर नहीं थी तो यह मथ समझना कि ये बात तुम्ने घुदकी में जीवन में कहें बार सुनी है ऐसा नई है वो बात तो कई बार सुन चुके, असन्ग बार सुन चुके अननक बार सुन चुके वामालिक कजीर जब आदिना के सेमोसमें बैठा था तो नहीं आई उसके बात कि हो मुझे दिन बातों की ख़वर नहीं थी लेकि बोगों तरण थी जारी मुनिराज जंगल में आया और शेर की परियामें उन्हें से बितना सा करें तू कर क्या रहा है तू चुपित दिन कर रहने माला है और ये बात सुनते ही इस पार का गया यहों मुझे दिन बातों की ख़वर नहीं थी तो आदिना से समझ में नहीं आई और दो मुनार से समझ में आ गई मनुस परियाम समझ में नहीं आई और दिन परियाम समझ में आ गई समझ में समझ में नहीं और जंगर समझ में आ गई तो ये मैं समझना कि आज जो बात इतने बार सुन चुके अब दूसी बार सुनोगे तो क्लिक नहीं करेगी ये जिस बक्त ये योगिता पकेगी और ज्यान की ऐसी योगिता पकेगी चर्चा बुहिर होगी लेकि ठोड़े मगी न रहस्मौन चुक्षी में लिखा है जब संब्स नहीं होना है परणप लुक्त आपकेशा की रहस्मौन चुक्त ये किष्च नहीं नहीं होगा ये जब चलता आ रहा है वो ही होना है है ना किऊ बैंग वो ही होना है लेकि कब ये बक्ता आएगा और कभी लगेगा कि बस अरे इतना सलब दर्थन है ऐसा दर्थन है और तुरंट आनद के अन्भूती होगी बस तुरंट बुजो शबलता के अन्भूती होगी आकुलता रहित अन्भूती होगी और ये रग जाएगा ओहो ये दफसन है तो तत्वग्यान का मतलब जिन्वानी का मतलब इस जीवन में जितने आना की काल से हम दुखी हैं उसका सुलूशन निकाला है बस और कुछ नहीं है दुखी है नगालिका, निकालकी हैं एक अव अब हमें क्यों आविया इस्टैबलिस कीया है इसमानी के पास है उससे समझ रहो तो दुखी हो पहले इस्टैबलिस करो कि धर्म का मतलब limitations कठोरता bonding नहीं है धर्म का मतलब आनन्द है बात अपोटिट है बच्चों से को कि धर्म कर लो तो उनकी दर्मा को लिम्टिशन जाती है नहीं है वो उसका मतलब आनन्द है पर वो आनन्द कैसे मिलेगा इसे आनन्द सब को याद रखना, इसे मैं काम में लूँगा बात में, बोर्मगत नहसा कित स्वाम को अब जो आनन्द है धर्म का मतलब ये कैसे है तो what is the meaning of definition of धर्म? What is the definition? आनन्द, ने, डेफिनिशन, आनन्द, चाहिए, आनन्द है, ये आनन्द रेफिनिशन नहीं है आनन्द तो उसका result है हाँ, हाँ, वो result है उसका, आनन्द तो result है लेकि परिभासा क्या हुई, धर्म कहते किसे हैं? Right रए अगा दो अनन हो जिस धर्म करें दिए। आनद निकले वो धर्म है क्या वो धर्म की डेफिनेशन क्या है क्या है कि वस्तु का जो सुभाव है वो धर्म है प्रचन साजमिक के अगे कुंद कुंद वस्तु सुभाव वो हम हो अब यह होता क्या है वस्तु का सुभाव बस्तु का जो सभाव है बोधरन है तो बस्तु का सभाव क्या है पान का सभाव क्या है पान का सभाव कूशता है और खून का सभाव जम्ना खून का सभाव क्या हो गया घून का सभाव बेहना है है न सईचाई के रवाद खून का सभाव क्या है बेहना है अगनी का सवाव उसरता है जल का सवाव किसी चीज़ को ऊपर ठेका क्या सवाव है उसका नीचे राना उसका सवाव है अब नूटन ने उसकी परवाज़ वदल दी कि उसे गुत्वा कसर कहते हैं वो अलग बात है इस सवाव क्या है उसका जो चीज उपर गई पूर नीचे आगी, टायर का सभाव क्या है जो गढ़ी के इतर टायर चुलता है, फटना, अगर तुम्हें माल लिए टायर फट गई आपकी गाड़ी का, तो आप टेंशन में हो, और अगर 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 तुम्हें अगर तुम्हें पंचर हो गई, घर जाते तो पंचर हो जाएगी, आज आपकी गाली, मालो, हैं, लोगों के रहें, सराथ दे रहें इंको जिंता मतलो होगी नहीं, तो मालो होगी, तो किता गुस्सा आएगा, किती अप्रीफ होगी, यह बुचरी का आएगे, बताओ, लोकील ठेज देते हैं, इस चड़क और आपके बता लग जाएगे, टाइर का सुवा तो फटना आएगे, तो गुस्सा आएगा, टपली होगी, परसा नहीं होगी, सुवाव है ना, तो फट गया ना, मैं कहते हूँ, एक ट्रांस्पोर्टर ने मुशे का था, कि भादिस साब, अगर हम लोग टाइर फटने से दढ़ने लग जाएगे, तो ट्रांस्पोर्टर का धंदा नहीं रसकते हैं, तो क्यों वो तो सुभाव है उसका, मैं कहा यार इसको तो बिल्कु समिक दसन होगया लगता है, वो तो निश्चिनत है, क्योंको उसे माल लिए तो सुभाव है, आप वैपर करते हो ने, तो मैं उदार देते होगे न, तो डूपता होगा, तो क्यों तुरा तो नहीं नहीं आते होगी, ये बाल देखी ही चले गए, लेकिन आप में माल लो, क्यों गापर करने का सुभाव है दूबत, आप दुनिया की कोई ताकर दुखी कर पाएगी, ये दूबत क्यों हुआ है, तो को प्रसां कर सकता है को, दुखी कर सकता है, तक्लीफ क्या है कि हम सुभाव के विपली जाने की कोसिस करते हैं, इसलिए हमें तक्लीफ खड़ी होती है, जब तक आपने समझ लेंगे कि सुभाव क्या है, पैसा रुपे का सुभाव क्या है, रुपे का रुपे पैसे का लक् होती क्या है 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 आज दो मुलको हाट अटक हाता अगर यह पता हो जाता है तो रुप्रे का सभाव बहना है जाना आना है एक यह ले टिकना है इस नहीं प्रहें यह लग वाथ है कि तुम्हाई जिप में जाए कि मोदी जीशी की जिप में जाये है तो तक्रीफ होती ही सुचो तो सही जिन चीजों के बात कर रहे हैं इन चीजों का सुभाव क्या है अज़ा कुटे का सुभाव क्या है भॉंकना रात तो दो अज़े आप सो रहे हो और कुटे भॉंक रहे हैं आप उके ना गुस्ताता है नहीं आता क्यों क्योंकि तुम्हें समझ लिया कि खुत्ते का सुवाव भॉंकना है अगर सुनना जाए लो तक्रीफ होगी आप लेट पहुँचे दो बज़े खाना खाने की और का टाइम है बारा बज़े का सच बता हो इमानदारी से अतनी प्यार से खाना मिलता है के संजय भाई नहीं ना क्या समझ लख खाया हूंदे में बेक्षे रहेंगे कैसके लिए बेक्षे रहेंगे कभी मन में आई तबाह होगे हाथ वापी ठोटी तबाह होगे हमें में कुछ और मुसे काम है अगर आपको किती गुस्ताती है याले समझ नहीं है मैं कितना बीजी था मैं कितना परिशान था और मैं अपने काम धंदे में बोल जाता मुस्किल कर खाना खाने प्रोटी तो समझते क्यों नहीं है लेकि इसकी जगह उसे समझाने की जगह अगर आप यह समझ जाओ कि दो बजे खाना खाने आओगे तो पत्नी का सुहाव चिद्राना है तो आपको कोई दुखी कर सकता है धरती पर एंसा यह समय तो सुहाव प्रोटी कारी कर रही है ना सुहाव के विप्रीत काम कैसा हो सकता है और हमारी तकलिफे है कि हम पूरे दुनिया को सुहाव के विप्री चलाने की कोजिश करते हैं और दुनिया प्रोटी सुहाव से चलती है और हम धुखी हो जाते है अज दिवाव कैसे प्रोटा होता है और गर्म उसका औसका बिवाव है तो बिवाव कैसे होगा है अगनी के संप्रण में आया अगनी के करेसे में आया ना और और अगनी का सुहाव उसका है और वो थंदी हो गई ठंडी हुई तो ठंडा पन उसका विवाव हुआ के नहीं हुआ है ना सुभाव हुचता है और ठंडा पन उसका विवाव हुआ तो विवाव क्यों हुआ क्योंकि वो किसी पानी के सहयोग में समझ दो कि पानी के सहयोग में आई तो वो अपने सुभाव से दुभाव में परिवर्थित हो गई ये खून का सुभाव देना है और खून निकल जाए तो हवा के सही योग में आया तो जम गया ठीक है न? परफेक्ट रूपे का सुभाव देना है मुमिन्ट करना है और वो आपके पास दुभ गया तो आपके सही योग में आयशने रूपा न? क्यों? हाँ अब मैं कहना चाहता हूं कि कुछी चीच क्या कोई भी चीच कोई भी वस्तू अपने सुभाव से कि की अबाव में परवर्तित हो रही है तो स्वता नहीं हो रही है वो किसी का सहीओ। को इस तूल करके बता रहा हूं मैं ऐसे कथें सब्दों का प्रयोपी कर सकता हूं जो को समझ में नहीं आए लेकिन चल्ब रोचै पूँचाब般 समय सारभी करवाओं में उसे भठकूंगा नहीं यह प्रतिक्या है कोई भी चीज अपने शुजाओं से ब्रभाओं को परवर्धित हुए किस का सयूग हुआ किs का सयूग हुआ पर का सयूग हुआ परका संयों हुआ तो कोई भी वर्ष्टू अपने शुभाव से विभाव में परवर्थित हो गई पानी में अगनी का संयों हुआ और उशुता में अगनी में पानी का संयों हुआ तो क्या हुआ विभाव परवर्थित हो गया तो जब पड़का सईयों होगा तो वर्ष्टू सुभाव से विभाव में परवर्थित हो जाएगी इस धंक को अभी साइड में रखो बाद में वापिस रेके आएगे अभी आनल भी रखा है ना साइड में क्या दोस्त क्या नाम है सीतल हाँ सांतिवाई कर बेटा है क्या बोला मैं भी आन को साइड में रखा है अभी दूसर क्या साइड में रखा परको सही हुआ तो सुभाव से विभाव में आया ना समय आ रहा है तो परको सही हुआ तो सुभाव से विभाव में आ गई अब आतमा का सभाव क्या है पानि का समुझ लिया आँपनी का समुझ लिया उठान वो सारे याद हो गए पर आतमा का सभाव भी कुछ है कि है नहीं तो जोड से बोलो मैं उंचा सुनता हूँ जानन देखना जानना देखना पक्की बात है? कैसा सुभाव है? जैसा पानी का सीचलता है तो जब पानी को परका स्वायोग मिला तो पानी सुभाव से ब्रवाव में परवर्दित हो गया तो मेरा जो सुभाव जानना देखना है और हो क्या राए? मैं करता धरता बना हूँ और ये करता धरता क्या है? ये सुभाव है कि ब्रवाव है ने की ता? ब्रवाव है ना? तो जानना आत्मा का सुभाव जानना देखना है और ब्रवाव करता धरता है तो ये जो ब्रवाव हुआ करता धरता ये क्यों हुआ? परका सहीओ बिला हमने भी क्या पॉलिशी दूर बनाये था फिर परका संयोग होगा तो बर्तू सुवावते में वाव की हो परवर्तित हो जाएगी और परका संयोग हटा दोगे तो सुवाव में वापत आ जाएगी आत्मा का सौव जानना देखना है आत्मा का सौव जानना देखना है लेकि परपदात का संयोग मिला और परपदात में क्या हुआ मूल कारण अपना राज अपना राज अपना पग और अपना ये कर्मों का उदय और कर्मों का उदय क्यों आया क्योंकि मैंने ये विप्री सद्धा की और ये विप्री तो माना कि ये मेरा है तो इसलिए जो आत्मा का सुवाव जानना देखना था वो परवत्त होगे करता धरतापने में सामिल हो गया तो जब परदस यो भट जाएगा तो बस्तु जो भिवाव में परवत्त हुई वो सुवाव में आईगी के नहीं अगनी हंटी तो पाइं धंडा हुआ के नहीं तो जब अगनी हंटी तो पाइं धंडा हुआ और ये जब माना कि मैं इसका कुछ कर सकता हूँ तो जो ग्यांदरसन लोग जो ग्याता दिश्टा परण जो आदमा का सुवाव था वो करता जटा परणी में हो गया तो ये जो परता सही हो आया कि मैं इसका कर सकता हूँ ये मानेता अब हाई लाट क्या करना है मानेता क्यों? क्योंकि कर तो सकता हूँ ही नहीं कर सकता होता तो एक कभी चुभाओं में बापिस हो सकता नहीं था लेकि कर नहीं सकता हूँ लेकिन ये मानता सिर्फ है तो चोट किस्पे माननी है ओह कि दो-चार लोगी बोलेगे के बागी नहीं बोलेगे चोट किसमें मान नहीं है मानता पर कौन सी मानता कौन सी मानता मानता कौन सी कि ये करतुत की मानता कि मैं कर सकता हूँ सुभाव क्या है जाना देखना और मैं मानता क्या है करता जाता परना मैं महसूद मान कहा रहा हूँ कि मैं कर सकता हूँ तो ठीक किसे करना है, बस्तु में के मानता में, मानता में, तो जो मानता में ठीक करना है, तो जैसी मानता थी, जैसी ना मानके उसी उल्टी मानी, तो उल्टी मानी सा मतलब क्या हुआ, उल्टी मानी मतलब जूटी मानी, और जूटी मानी मतलब मिठ्या माना, और मिठ्या मिठा दर्सन हो गया तो मैं तो क्या मिठा दर्सन हो गया तो मैं तो क्या मिठा दर्सन हो गया कि जो गयसा है उसे बैसा मत मानो उल्टा मानो ये मिठा दर्सन है और हमें मिठा जो क्या हो गया कि आत्मा दर्सन था जानना देखना था मेरे उसे जाने के लिए जिए करता धरता मान लिया पर ये जो मानता थी ये किस्ता मानता थी जूटी मानता थी तो चोट किस पर मारू और मैं कोज़ेस किस पर कर रहा हूँ पर सही होगों पर चोट माननी है उस मानता पर और मार किस पर आहूँ आपकी वज़े से मुझे गुस्त आया आपकी वज़े से मैं लेट हो गया किसी वज़े से लेट हुआ तो किसी करने से कुछ हुआ इस तुने माना न तो ठीक इसको करना है दूर से वो ठीक करना है अपने को ठीक करना है हुशा उम्हें ठीक करने में किसको लगा हूँ अच्छा और ये जो माननेता थी कि ये जो करता धरता है ये क्यों हुआ क्योंकि परका सैयोग हुआ इस ये हुआ अगर इस सैयोग नहीं होता तो सैयोग सैयोग की भाब की बात कर रहा हूँ इस स्रहियों नहीं भुलता इसके कारण मुझे मानता उल्टी हुई न मेरी परके स्रहियों के कारण तो स्रहियों को दूर करने की जरुबत हैं मानता को ठीक करने की जरुबत है मानता को ठीक करना है इस मानता को ठीक कर दिया तो क्या हो गया जो मिठ्या दर्सन था वो किसमे परवर्दन हो गया समय को परवर्दन हो गया क्यों समय का मतब क्या है हुआ नहीं है समय दर्सन मिठ्या दर्सन कहीं तो अब बिप्रीच है ना अपोजिश है ना कि जो तू मान रहा था वैसा नहीं है ये कुछ और है तो उस मानेता को थोड़ा तो वो मिठ्या को खतम हुआ और समय तुम्हें परवर्ट थो गया और जैसे ही वर्तू का सलूप का ग्यान हो गया कि वर्तू का सलूप ऐसा है तो आनत के वोती हुई के नहीं है वह आनत अठा के लाव बापिस आनद धर्म का मतलब आनन और हमने क्या समझ रखा है लिम्डिकेशन बंधन कठोर्ता प्रशानी दर्ग बुड़ाप़ै की खीक इसे बुड़ापा जवाणी क्या करेगी कि लाजी कि अधिवासब कि जो बस्तु का सुभाव है वो उसका धर्म है पानी का धर्म सीचता आदमी का धर्म उश्रता खोन का सरूप ये रूपे का ये आपका ये पत्नी का ये और आत्मा का जान में देखना दूनिया की धर्म तो समझा आ रहें का अनलड़ी ये अपना भजाल में नहीं आ रहा हूं प्यों है आपको संका हुई इस बात में के अगनी का पानी का पत्नी करताय रखा, संका हुई, गोई त्मिन आए, लेकिन ये मेरे शरू पर संका क्यों होती है, एक हजार अधाय दोंगो आपने, पिर सारे एक हजार भारन आपको समय में आ रहे हैं, लेकिन आपनी आत्मा का मेरा सुभाव क्या है, राजयो दाई ये समय नहीं रहता, और पर दोश्में क्या फरके मुझे समझाओ, आप मोबाइल लेके आते हो न, और इतने शारे वार्सटर पर जाते हैं, तो मोबाइल हम हो जाता है, बहुत सो हम हो गया, तो आप क्यों केते हो, अच्छा, ये तो इतना डेटा होगा, तो मोबाइल हम हो गई न, इसमें कौन सी बात है, तो आप रेस हो गए न, क्यूंकि आपको पता है कि मोबाइल का सफुन हम होना है, आपको आप पता नहीं होती हो, और अगर आपको पता ना हो कि मोबाइल का सफुन है तो आप उठागी, ठैक्यों बहुत, या प्रिसांगा रहना, रुखा है, बाँ, बाँ पयक् This तो अगर वत्तु का सुभाव समझ लोगे तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो मुझे दूखी कर सके तो धरम का मतलब वत्तु के सुभाव को समझना है लुए धर्मका मतलब कुछ करना तक नहीं है तो या धर्म बुराप यहें करें ज़वाई हैं करें तो या खुराप आपन करें कोई और करें ये जहनी करें ये कौन है, किसका है धर्म इसलिए कहते हैं कि धर्म Univorsel है इसलिए साफ्ट इसलिए हरिका है क्योंकि धर्म की परभास नहीं कुछ और है हमने धर्म की परभासा कुछ और बना दी हमने धर्म की परभासा यह बना दी मैं नहीं कहता हूं कि उब्रत उपवास पूजा पाठ यह सब नहीं हो को न ही चाहिए एक धर्म से क्या मतलब है उसका यह तो होगा ही आवसक्रियां हैं एक धर्म का मतलब क्या और हमने गाता पड़ ली वर्चु स्वाव धम्मू का मतलब क्या हम आये रात को सब बहुत अच्छी वेवस्ता आप लोग कर रहे हैं बहुत ख्यार रखने कमर जी सांती भाई आप लेकिन कुछ तक्लिक तो ही ना मैं घर पर जिस तक्लिक पर सोता हूँ और जिस नहीं हायटी तक्लिक तो होगी अब मुझे कोई दुखी कर सकता है मैं जिस टेमचर चुप के पानी में नहाता हू anda हो तो मुझे यह नहीं नहीं जगरा है ना धंडा निकल रहा है घरम निकल रहा है तो मैं दूसरे के बातरूम में नहूंगा इये तो सुभाभ है ना और यह मैं माल हूं तो मुझे पृपलिप हो सकती है तो कौन धर्ती में मुझे दुखी कर सकता है तो संजर भाई बोलो तो आज क्या करना है आज दिन में आपको एक होमवर्ग है कि जो भी तकलीफ आपको दिखाई दे तो तुरंत ही महसूस करना कि इसका सुभाव क्या है प्रेक्टिकल करना और मुझे साम को बताना पड़ेगी मैं ना ये जब महला इस साड़ी लेने जाती ही ना साथ तो मैं संध्या के साथ एक आदवार कभी गया देखने तो मुझे बड़ा इरिक्शन हो जाता है ये साड़ी देखो ये साड़ी देखो ये दिखाओ ये दिखाओ ये दिखाओ फे बाद मा आदान पर बत कहती ही भईया कोई पसंद नहीं आई और फिर वो आद मुझे ला समेठता रहता तो एक बास अन्याव मैंने तू गाली में बैठ मैंने उसे पूछा मैंने का भाईसा या तमको तकरिफ निखो इतंद ये enda क्यों घर ते हो अ ये साड़ी वाले से पूछा बेठरा हो बडा क्या बोला मेलानाओं का सुहावी है मयाने का यह जां़ गुद्रू हो गया मुझे भी किसम हो रहा है वो बोजी केती हो रहा है वो किता है जानता हूं इंता सुभाव आएंगी आदा हंटर बेठेंगी फिर केंगी कोई और नया स्टॉक नहीं है या वो और पॉंच कोड़ों के स्टॉक रख रख रखा है और या एक इनने वड़ा दिखी कोई और नया स्टॉक नहीं है ते मैं लो पुम गुस्ता नहीं आती मूले नहीं आती क्यों क्योंकि मैंने मालियां इंगा सुभाव गए अब दो रहा है फिर आजाएगी वोई और फिर उसी पैसन के साथ वो फिर साजी दिखाएगा और ये जानते हुए भी किया अंदेवा नहीं कह सकती है मैंने कोई नया स्टॉक नहीं आया क्या लेकि उसने सुभाव समझ लिया तो किस दुखी कर सकता है मैं अगरे माझने के मेरा सुभाव करता धरता नहीं है मेरा सुभाव को सिर्फ जानना देखना है और जो हो रहा है मुझे सिर्फ जानना है मेरा सुभाव सिर्फ साथची पना है मैं अगर साथची भाव कहदा कर लो तो मुझे कोई ताकत नहीं जो मुझे दुख्य कर सके और यह मानता कि मेरा जानना देना और साफ़ी पना नहीं है पर यह धरा है आप यह बात वो जो आनंद रखा था नहां यह कहीं साइड में अब उसे वापस लेकर आओ कि अजर ये तुमने सुझकार कर लिया और ये चिंतन कर लिया तो क्या पैदा होगा आनद होगा न धर्म का मतलब आनद है कब जब सिद्ध हो जाएंगे तब है अरे कब तुमने अभू जिस बड़ तुमने चिंतन किया उसी पर क्यों चिंतन करता है कि संवखतसं er som k Ki Project क्यूं चिंतन करता है कि मोक्ष में कब आप जाओंगा कब नित जाओंगा तु इसी पर चिंतन कर इसी पर तुझे संवखतसं gi expressions पर और हो गया इसी पर तुझे ऽगा हृ इसी पर क्योंकि परका सहीयोग होगा तो विभा हो जाएगा और अगर अगर अपना सहीयोग रहेगा आपनी मानता रहेगी तो सुभाव में रहेगा तकलीफ तो दूसरे के आने से है तकलीफ तो दूसरा आएगा इसलिए पहला होगी अगर दूसरा नहीं होगा तो तकलिफ नहीं होगी परिसानी हमेशा दूसरे के कारण हुई है अगर यह चीज़ हट जाएगी तो आनद केंज लेके आने की ज़िवर्ट नहीं है आनद मेरे पास है इसलिए साप्ची भाव चर्चा करूं मैं दर्ज्रों में बीट में याद रखना कि मुझे साप्ची भाव अगर पकड़ के रखूं तो मेरा कोई कुछ बिगा नहीं सकता मैं संता भाव पकड़ के रखूं तो मेरा कोई कुछ नहीं बिगा सकता क्योंकि जितने करने धरने के भाव है उनी के करन कसाइं उत्पर होती देख इस तरफाली दाराओं ने फांसा दूरों करूंगा जितने करने धरने के भाव है कसाइं क्यों पहला हुए करते तो गवाव आया आप ने मुझे खुछ काऊ मुझे गुछ आया मैं तिरोद आया क्यों आया क्योंकि मुझे करते तो गवाव आया कि आप भी कारण ऐसा हुगा मैंने यह क्या इसलिए हुआ तो जितनी करसाइं पर अदा हो रही है यह इसलिए हो रही है क्योंकि मैं अपने सुभाव को नहीं समझ पा रहा हूँ बोल्क अब्लबबिजुर। एक मैंस स्थमार्भ को समझजू ने तो एक सभसा इनकृ के सुना। ने, उट्फान नहीं का नुका नहीं है। कोई सैयों है। जब लुकी क्रोई किते इनके क्र्सआइं करते है'm, कोई सैंयों गूगा नुगा। उट। उटॉट। मुझे तुम्हे नहीं हटाना, मुझे स्माइक को नहीं हटाना, मुझे घड़ी को नहीं हटाना, मुझे सिफ परपदार्द को हटाना है, और परपदार्द क्या है, कि मेरे अलावा जो कुछ है, वो पर है, और उनका सहीयोग होगा, तो यह कैसा रप्पन होंगी, और जो भी कि मैं यही माल लूँगा कि यह पर है, यह मैं नहीं हूँ, तो काम खताम। फंडमन्ट बात संग में आ रही है कि नहीं, कोई बात नहीं, चिंता मत करना, कुछ संग में नहीं आएगी तो बागी दर्जमें अंतिम्दम होगा, तफ तफ संग में आ जाएगा। क्योंकि हटी एक जूसे से कोर्लेट करेगी, हटी लिंक करेगी एक जूसे के साथ, क्योंकि जिन्वानी तो वही है न, विसा अलग होंगा, विसा भी में अलग नाम रखता हूं और विसा रखता हूं कि आपको पता चले कि अलग विसा में बात रखता हूं, पर चट्छा तो तो आपको पता चल जाएगा और इतनी सी बार समझ ना कि यह मानने के लिए बहुत इंपोर्टन बात करने जा रहा हूं कि यह शुरीकार करने के भी यह धर्म क्या है और बस्तू का सुवाब क्या है इस बात को जांगने और समझने के लिए जिनवानी का स्वाध्ध है और अभ्यास पे चोट मारने के लिए कुछ सथ समागम तो चाहिए ना इस अभ्यास को ठीट करने के लिए कुछ सबसथ समागम चाहिए हो भर्तमान में जिनवानी और सथ गूर्व के अलावा कोई दूसरा समागम नहीं हो सकता तो क्यों कहते हैं जिनवानी का स्वाध्ध है कर क्यों कहते हैं कि लेकर आओ तो मैं अपने बच्चों को अपने नित्रों को इसलिए मेरे के नहीं आना कि सुधान प्रिकास के प्रोग्राम में फीर बढ़ जाए इसलिए बढ़ लेकर आना है कि लिए जिस दुख से दुखी है वो दुख उनका कम हो जाए और बेश शुक के मुपी करने लगें उन्हें वो फंडामेंटर पता चल जाए जो फंडामेंटर सुखी होने के लिए जरूरी है उन्हें उस सिधान पता लगना है जिन सिधानतों से मेरा ये सुख उत्तन होगा उस सिधान तुने पता लगना है कि इस जनम के पहले भी कुछ था और जनम के बात भी कुछ होने वाला है यह कर अनिए खाव पियो मौत करो एंस करो काम करतम हो जाए और यह जुम्मेदारी हमारी है मत क्याना कि मेरे बच्चे मेरी बात मानते नहीं है कौन सी बात नहीं मानते यही बात को छोड़के बाजी सब तो मानते हैं ना उसमे तुमार इतनी चलत आजाना है मैं तो चला जाओंगा दस दिन बाद अब वो नहीं आएगा आपका दोस्त मेत्र परचित आपका वेटा तो मैं दुबार आने वाला कर नहीं हूं दो चार साथ पिर क्या होगा पूरी जिनकी वो जैसी चाहे वैसी निकाले है यह नौदस दिन तो आपके हिसाफ से चल सकते हैं ना और मेरा यह विश्वास है कि जो मैंने कोशिस की उससे हजानों लोगों को रूची जगी मेरा परपच से मैं बार बार किया रहा हूं कि मैं इस तक को जन जन तक जन देना चाहता हूं मावी की जमाने में क्या था मुझ तक तो क्याने जित्ती बार मैंने करी यह किसी धर्म से संबंद देते है और वस्तुगा से वूप रहा है तो क्यों धर्म की बात करूं मैं समझे नो बेरी बात अब ही हम बच्चों से कहेंगे चलो तुम्हें संजेंगे अच्छा प्रोचन हो रहा है तो एक बंडी जी बैठे होंगे यह गाता हैं बड़ी बड़ी सुनाइंगे हमें नींद आएगी हमें संब्ड़ी आएगा नहीं आप पापा क्या रहे हैं तो मजबूरी है लेकि मैं कैसे बच्चे को खिनोना जुन जुन देखा देखा के उसे लेके आजाओं प्रसमझेंगे भाट मरेश में भटट जाएगे मैं देख रहा हूं युवापेडी को मैं देख रहा हूं लोगों को और मैं देख धर्म गुरूं को भीरबट रही है लाई लग रही है उनके पास क्यों क्यों क्योंकि हरे को सांती चाहिए तो हरे सांती के उन रस्ते को ढूड़ रहा है लेकि असली सांती तो कुछ और है उन्हें लेकर आने पड़ेगा कि अगरा उने संभाना पड़ेगा, और उने बताना पड़ेगा, मैं सच कहता हूँ कि बहुत सारी चीज़ें हैं करने की और मैं कर रहा हूँ और करूंगा, इसलिए कि लोगों को इस पता चल जाए जिए वास्ता में कुछ और है, एक बात और है कि तोड़ोमन जी ने 44 स्वे के लिखा है कि मेरे ये अनादी संसार का रोग पाया जाता है और उसके नास का मुझे उपाय करना है, ये ऐसे बैठे हो, ऐसे बैठे हो, खुझा रहे हो, दुखी हो ना, ते पर शुखार करो, कि मुझे ये अनादी संसार का रोग है, और मुझे